हेलो फ्रेंड आज हम आपको सूकीवी आम का अचार बनाने जा रहे हैं जो हमने जून के महीने में आम को धो कर काट कर नमक लगा कर धूप में 8-10 दिन के निए सुखा कर एक पॉलिथीन में रख लिया था उसका आज हम उसी काचार बनाने जा रहे हैं देखिए यह हमने इस कुछ नर्म है और अगर थोड़सी घ्र सुखी है तो इसको हम गरम पानी में तो इसको डालकर इसको नर्म कर लेंगे देखिए अब हम एक चूला जला कर और इसको गर्म पानी में देखिए इस तरीके से हम इसमें पानी में डाल कर और इसमें थोड़ी सी हिंग डाल देंगे अब इतना ही इसको करना है दो मिनट के लिए जो यह नर्म हो जाए गर्म पानी में देखिए हमारे यह दो मिनट हो गया है और इसको अच्छी तरीके से गर्म हो गई है अब हम इसको चूला बन करके इसको चान लेंगे देखिए हमने यह चलनी में चान दिया इसको अब इसको इसका पानी बिलकुक अत्व हो गया है अब हम इसमें जो मसाले डालेंगे दो चम चे नेफी दाना एक चम मच कलांजी एक चम मच जीरा पिसा हुआ यह की चम मच साफली है एक चम मच लाल मिर्च पाउडर दो चम मच धनिया पाउडर अब है ना माक की जाएगई गी साफसे जाएगा लिणा लीक्स का छिए देने अर यसमे ये लिन यंग नादीह एजा सब्सको पुद हचीज ए लालियो अजसको एक शीर भाले लाले लाले ये लाले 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 ये लाले लाले लाल icon और इसे में ये तेल डाल देंगे जो हमने गर्म कर लिया है इसको इसकी तरीके में ला देंगे ये अचार बहुत जल्दी तैयार हो जाता है दो दिन में ये आपको भी कि अचार तैयार हो जाएगा इसको अच्छे तरीके से मिलाने के बार आप इसको इस जब्बे में डाल देंगे देखे हमारा ये अच्छार तैयार है और इसको हम उपड़ से तेल और डाल देंगे और दो दिन के बाद ये बिल्कुल आने के लायक हो जाएगा सुछाज है ये इसमें हम ये थोड़ा सा सिल पर डाल देंगे ताकि ये और अच्छा होजाएगा कि यह दो तिन दिन के लिए इसको धूप में लगते हुए हमने इसको दो तिन दिन की दूप लगाई है और यह देखी कितना बेद्रिनाचार हो गया है देखिए यह कहा देगा कोई यह सड़ी में बना हुआ है और फटा फट का चार है यह कूगी वी आंबियों का बहुत ही बढ़िया हचार है इसको आप खाएं और सब को खिलाएं घर बर बनाएं उसी तरीके से और अगर हमारी आपको यह रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक कर ने शेयर करें और सर्प्राइब करना न भूलें